हे दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा एक की रीजन क्यों कुछी लोग बहुत अमीर बन पाते हैं और क्यों जादतर लोग गरीब या फिर मिडल क्रास रह जाते हैं रॉबर्ट नाम का एक लड़का था जिसके दो बाप थे अब आप कुछ गलत मत समझेए पहला उसका खुद का था पर दूसरा उसके दोस्त का बाप था जिसे वो अपना मू बोला बाप मानता था पहले वाले ने पीएजडी की थी पर दूसरे ने कभी एड़ भी पास नहीं की थी दोनों बहुत ही स्मार्ट और हार्ड वाकिंग थे पर दोनों की सोच बहुत ही अलग थी और दोनों रॉबर्ट को अलग-अलग बाते सिखाते थे पहला बाप बोलता था कि पैसा सारे फसाद की जड़ है पर दूसरा बोलता था कि पैसा ना होना सारे फसाद की जड़ है पहला रॉबर्ट को हमेशा महेंगी चीजों के बारे में सोचने से मना करता था और कहता था कि वो हमारी हैसियत के बाहर है दूसरा उसे कहता था कि वो सोचे और अलग-अलग रास्ते ढूंडे जिससे वो सारी महेंगी चीज़े खरीच सके ये करने से उसका दिमाग तेज होगा और नए आइडियाज भी मिलेंगे पहला उसे कहता खूब महनत कर अच्छे से पढ़ लिख ताकि तुझे बड़ी कमपणी में नौकरी लगे और तू बड़ा इंसान बन पाए दूसरा कहता था तू खूब पढ़ महनत कर पर खुद की कमपणी खोल ताकि तू खूब सारी नौकरिया लोगों को दे पाए उसने खुद करोडों कमाए जबकि उसका पहला बाप जिंदगी बर गरीब रह गया सबसे इंपोर्टन बातों में से एक बात जो रॉबर्ट ने अपने अमीर बाप से सीखी वो थी जिसका मतलब है एसेट्स और लाइबिलिटीज के बीच का डिफरेंस जानना अब आप गौर से सुनिए ये नॉर्मल कॉमर्स में सिखाए गए मीनिंग से थोड़ा अलग है रॉबर्ट ने काफी इजी शब्दों में उसका मेनिंग बताया है जो कि कुछ ऐसा है एसेट्स कोई भी वो चीज होती है जो आपको पैसे बना के दे या फिर आपके जेब में पैसे डाले और लाइबिलिटीज वो चीजे होती है जो आपके जेब से पैसे ले ले या आपके पैसे खतम करे अमीर लोग इसी लिए अमीर होते हैं because वो अपने assets बनाते हैं जबकि middle class लोग बस liabilities पे खर्च करते हैं मिसाल के तोर पर रमेश और सुरेश नाम के दो दोस्त थे दोनों same position और same salary पे काम करते थे जब भी उन्हें salary मिलती रमेश अपनी salary से नए कपड़े नया gadgets, नया phone, bike या car ऐसी चीज़े खरीदता था जो उसे अमीर जैसा feel कराती थी पर वो ये नहीं समझता था कि ये सारी चीज़े liabilities है जो उसके पैसे उससे ले रही है ना कि बस जब वो उन्हें खरीदता है तब बलकि आगे भी maintenance बगेरा के लिए जिसकी value वक्त के साथ कम हो जाई और ना ही वो उससे आगे कुछ पैसो का profit देगी बड़ सुरेश ऐसा नहीं था वो ये सारी चीज़े नहीं खरीदता था जब तक कि उसके लिए बहुत जरूरी ना हो वो चीज़ खरीदना वो पैसे जमा करता था और assets पे खर्च करता था जैसे के stocks, bonds, real estate अपनी खुद की skills बढ़ाने के लिए या कुछ सीखने के लिए जो उसे आगे और पैसे बना के दे दो साल बाद सुरेश करोड़ पती बन गया जबकि रमेश वैसे का वैसा अपनी कम salary को कोस्ता रह गया और कहता था कम salary उसके middle class होने का reason है एक गरीब इंसां का cash flow कुछ इस तरह होता है उसे पैसे मिलते हैं और फिर वो पैसे उसकी जरूरी खर्चों में खतम हो जाते हैं एक middle class का cash flow थोड़ा सा अलग होता है उसे पैसे मिलते हैं वो पैसे जरूरी खर्चों और liabilities में खतम कर देता है इसलिए middle class और गरीब में ज़्यादा फर्क नहीं है mostly middle class लोगों को लगता है उनका घर उनका asset है पर ऐसा नहीं है आपका घर आपको पैसे बना के नहीं देता unless आप उसको भाड़े पे दो जबके अमीर लोगों का cash flow ऐसा होता है उन्हें पैसे मिलते हैं वो उस पैसो से अपने assets बनाते हैं पहले और फिर उससे बने पैसो से खर्चा करते हैं इसलिए वो अमीर होते जाते हैं क्योंकि उनके income के source बढ़ते जाते हैं अगर आपको अमीर बनना है इन्वेस्टर की सोच अपनानी पड़ेगी लोग complain करते हैं उनकी खराब condition का reason उनकी कम salary है और salary बढ़ेगी तो वो आराम से रहेंगे पर problem ये है कि income बढ़ने के बाद लोगों के खर्चे जादा बढ़ जाते हैं क्योंकि जादा पैसे जादा अच्छी चीज़े खरीदने पर मजबूर करता है जैसे के एक बहतर phone, car, घर जो के सब फिर से बस liabilities है जो आपको कभी अमीर बनने नहीं देगी ये बाते मैंने Robert Kiyosaki की बुक Ridge Dad Poor Dad से पड़ी है जो वो पहली भुक थी जिसने मेरी सोच चेंज की और बहतर बनाई अगर आपको ये बाते अच्छी लगें